आईए नेक्स एक्सेसाइज, एक्सेसाइज 5.3 की तरफ भढ़ते हैं, उसमें जो है, वो कौन सा केस डिस्कोस हो रहा है, आईए स्टार्ट करते हैं, हमारे पस केस 3 क्या है, जब क्यू ओफेक्स कॉंटेंज नौन रिपीटिट इर्रिडूसिबल कॉडिटिक फेक्टर्स, अ जैसे कि आप स्क्रीन में देख सकते हैं, एक्स केर प्लस एक्स प्लस वन एंड एक्स केर प्लस थी आर एर्रिडूसिबल कॉडिटिक फेक्टर्स, यानि हम इनको मजीद फेक्टराइज नहीं कर सकते, तो इसकी जो पार्शिट फ्रेक्शन होगी, वो इस फॉर्म की होगी, यहनि हम लिखेंगे AX प्लस B, ओवर AX केर, प्लस BX प्लस C, और हमने A, B को फाइंड करना होगा, तो हम स्टार्ट करते हैं, हमारे पस क्वस्टन है, X केर प्लस 1 डिवाइड ओवर X Q प्लस 1, अगर हम देखें, तो हमारे पस यह क्या है, प्रौपर फ्रेक्शन है, तो हमे हमारे पस क्या है, यह क्या बन जाएगा, इसको अगर मैं यह लिख चूँ, तो a cube प्लस b cube का फार्मूला, अगर वो लिख लें हम यहाँ पर क्या होता है, a cube प्लस b cube किसके ब्रावर होता है, a plus b, a square minus a b plus b square, तो अगर हम इसको open कर लें तो हमारे पस क्या आ जाएगा, x plus 1, x square minus x plus 1, तो हमने क्या किया, a cube plus b cube का फार्मूला लगा लिया, अब हम इसको रिजॉल्व कर लेते हैं, पार्शर फ्रेक्शन में, a x plus b लिखूंगी, क्योंकि जब मैं x square quadratic factor ले रही हूं, तो उसकी पार्शर फ्रेक्शन इस फार्म की होती है, plus c over x plus 1, अब क्या करते हैं, lcm ले ले लेते हैं, अगर हम इसको 1 कह दें, lcm लेने के बाद हमारे पस क्या हो जाएगा, इसको लिख लेते हैं, x plus 1 इससे multiply हो जाएगा, और c के साथ जो आजाएगा, x square minus x plus 1, इसको हम 2 का नाम दे देते हैं, अब क्या करते हैं, हमारे पस एक linear factor यहाँ पे कौन सा है, x plus 1, उसको हम equate कर सकते हैं, 0 के बराबर, वो भी कर लेते हैं और हम क्या करते हैं, कि comparing coefficients का भी सहारा लेंगे, पहले हम क्या कर लेते हैं, चले हम open करके लिख लेते हैं, अगर इसको मैं open करूँ तो इक क्या बन जाएगा, कर लूँ, तो क्या है, XK की टर्म्स क्या है, A plus C, यह क्या आजएगी, X की, इसी तरह X की टर्म्स अलग कर लूँ, तो क्या है A plus B minus C, और भाहर क्या है X, और इसी तरह बाकी constant की टर्म्स हम लिख लेते हैं, वो क्या है, plus B, और यहां पर क्या आएगा, sorry, यह plus C था, यह क्या आजएगा, plus C, इसको मैं 3 का नाम दे देती हूँ, अब हम क्या करते हैं, A, B, C की values निकाल लेते हैं, उसके लिए हमें क्या करती हूँ, put, linear factor को equate कर देती हूँ, 0 के बराबर, यहां से क्या आजएगा, X क्या आजएगा, minus 1, तो वो क्या आजएगा, अगर मैं minus 1 दाल लूँ, तो मिरे पस क्या होगा, minus 1 से मिरे पस कौन सी term बचेगी, C वाली term बचेगी, A, X plus B वाली term जो है, वो क्या हो जाएगी, 0 हो जाएगी, तो यहां पर हम दाल लेते हैं, minus 1 का square 1 आजएगा, minus minus plus 1, plus 1, तो यहां से C की value लिख लेते हैं, हमारे पस क्या आजएगी, 3C is equal to 2, और C क्या आजएगा, 2 by 3, अभी हमने C की value निकाल लिए, अभी हम क्या करेंगे, और A और B की value निकालेंगे, उसके लिए हम क्या कर लेते हैं, लिख लेते हैं, comparing coefficient of X square, यहां पर हम लिख लेते हैं, comparing coefficient of X square, तो अगर हम X square के coefficient compare करेंगे, तो हमारे पस left side पे X square का क्या coefficient है, 1 है, उसको हम लिख लेते हैं, और दूसरी side पे हमारे पस क्या है, A plus C, और हमने C की value भी निकाल ली है, तो A हमारे पस क्या आ जाएगा, अगर हम C की value यहां दाल दें, तो क्या आएगा, A plus 2 by 3, तो A वहाँ जाके क्या होगा, A equal to 1 minus 2 by 3, और यह क्या आ जाएगा, 3 minus 2, अलसे हम लेते हैं तो क्या आ जाएगा, A आ जाएगा, 1 by 3, हमने A और C की value निकाल ली, अभी हमने क्या करना है, B की value निकालनी है, तो अगर हम क्या करें, constant के coefficients compare कर लें, comparing, लिख लेते हैं उसको, coefficient of constant, constant क्या है, B plus C, और left side पे क्या पढ़ा हुआ है, 1, तो यहां से C की value दाल दें, तो C की value क्या जाएगी, 1 minus C, और 1 minus C क्या आएगा, 1 minus 2 by 3, और यहां से B की value भी क्या आजाएगी, 1 by 3, हमने A, B, C की value निकाल ली है, अब हम equation 1 में put कर देते हैं, तो जब हम equation 1 में put करेंगे, तो हमारे पास क्या आजाएगा answer, इसको हम दिख लेते हैं, X plus 1, A क्या था हमारे पास, 1 by 3, X plus B क्या है, 1 by 3, ओवर क्या है, X क्या माइनस X plus 1, और C की value क्या थी हमारे पास, 2 by 3, ओवर X plus 1, तो इसको मजीद simplify कर लें, तो यह क्या बन जाएगा, X plus 1, over 3, X क्या माइनस X plus 1, plus 2 over 3, X plus 1, यह हमारे पास क्या आगी है, required partial fraction आगी है, Thank you.